Bhartiya Rail यानी Indian railways. Guys क्या आपको पता है कि Bhartiya Rail दुनिया का चौथा सबसे बड़ा railway network है और गाइज आज इसमें लगभग लाखों करोड़ों लोग रोजाना सफर करते हैं। और गाइज जब लंबी दूरी की बात आती है तो लोग अक्सर रेलवे को ही प्रीफर करते हैं। लेकिन दोस्तों लंबी दूरी को तय करने के लिए लंबी समय की भी जरूरत पड़ती है और ऐसे में लंबी समय को स्पेंड करने के लिए लोग अक्सर अपने Mobile फ़ोन का यूज़ करते हैं। और मान लीजिए कि अगर आप खिड़की तरफ बैठे हुए हैं और आपका फ़ोन गलती से खिड़की के बाहर गिर जाता है तो आप क्या करेंगे? ऐसी स्थिति में लोग दो ही काम करते हैं। नंबर वन, वो या तो चुपचाप बैठ जाएंगे या तो ये चेन की इमरजेंसी ब्रेक यानी चेन पुलिंग कर देंगे। तो बता दूं कि ये दोनों ही तरीका गलत है। दरअसल अगर आप चेन पुलिंग करते हैं तो ऐसे में आपको भारी जुर्माना लग सकता है, क्योंकि Bhartiya Rail को आपके इमरजेंसी ब्रेक लगाने की वजह से लेट हो सकती है, इसीलिए आपको जुर्माना लग सकता है। तो गाइज इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखना। तो गाइज इस वीडियो में हम आपको सही तरीका के बारे में बताने वाले हैं कि आपका फोन अगर बाहर गिर जाता है तो उसे कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों train में सफर करने के दौरान अगर आपका Mobile फोन अचानक से नीचे गिर जाए तो सबसे पहले आपको रेलवे ट्रैक के किनारे पर लगे हुए पोल पर लिखा हुआ नंबर या साइड ट्रैक का नंबर को नोट कर लेना चाहिए और तुरंत ही किसी अन्य यात्री के फ़ोन की मदद से आर पी एफ यानी Railway Protection Force और उसके हेल्पलाइन नंबर एक आठ दो नंबर पर सूचना देनी चाहिए। इस दौरान आपको उन्हें ये बताना चाहिए कि आपका फ़ोन किस पोल या किस ट्रैक नंबर के पास गिरा है। ये जानकारी देने के बाद रेलवे पुलिस को आपका फोन खोजने में आसानी होगी और आपका फोन मिलने की संभावना कई गुना बढ़ जाएगी, क्योंकि पुलिस तुरंत ही उस जगह पर पहुंच जाएगी और इसके बाद आपका रेलवे पुलिस से संपर्क कर कानूनी प्रक्रिया पूरी करने के बाद आप Mobile प्राप्त कर सकते हैं। तो गाइज ये है सही तरीका अपने Mobile फ़ोन को पाने का। तो गाइज आशा करते हैं कि आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा ज़रूर लगा होगा और गाइज ऐसे ही नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।